नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है KV classes के इस यूट्यूब चैनल पर। मैं विपिन कुमार आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं टॉप 40 modern history क्वेश्चंस, यानी चार चालीस महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपके आने वाले एग्जाम बिहार पुलिस एसआई या फिर बिहार पुलिस कांस्टेबल, इन दोनों में आपकी काफ़ी मदद करेगा। इसमें हम लोगों ने स्पेशली चार महत्वपूर्ण modern history के सवाल हैं जो कि हम लोगों ने डिस्कस किया है। अगर आप लोग बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, बिहार पुलिस एसआई की तैयारी कर रहे हैं या कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ये सवाल आ सकते हैं। तो अच्छा होगा कि आप लोग इसकी अच्छे से तैयारी कर लें। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें और जो भी बच्चे नए हैं अगर उनको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक और शेयर भी करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे इस टॉप फोर्टी modern history questions की। आपका पहला सवाल है, who was the first viceroy of India, मतलब भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। आपका अगला सवाल है, who is the known as the father of India unrest, यानी कि भारतीय उपद्रव का पिता किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Bal Gangadhar Tilak, option number two इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, ऐतिहासिक लखनऊ समझौता के निर्माता तथा विख्यात विख्यातमान होने के लिए हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, मोहम्मद अली जिन्ना। ये इन, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, 1928 में स्थापित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के नेता कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है चंद्रशेखर आज़ाद, यानी कि option number T, option number तीन इसका सही आंसर है। 1928 में स्थापित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के नेता चंद्रशेखर आज़ाद थे। अगला सवाल है, who shoot dead John Saunders on seventeen December उन्नीस सौ नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, यानी सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को जॉन सॉन्डर्स की किसने हत्या कर दी थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा भगत सिंह, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा भगत सिंह का साथ किसने दिया था? तो आपको याद होना चाहिए राजगुरु ने भी भगत सिंह का इसमें साथ दिया था। अगला सवाल है, the Poona pact was signed between Mahatma Gandhi and dash, यानी पूना समझौता गांधी महात्मा गांधी और किसके बीच हुआ था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, बी आर अंबेडकर। अगला सवाल है, name the commission that come to India in 1928 to reforms India constitutional system, यानी 1928 में भारत आए हुए कमीशन का नाम बताएं जिसका उद्देश्य भारत के संवैधानिक व्यवस्था में सुधार करना था। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option number four, Simon commission. अगला सवाल है, in 1917 Mahatma Gandhi organised a satyagraha to support the peasant of the Kheda district of dash, यानी कि 1917 में महात्मा गांधी ने किस राज्य के खेड़ा जिले के किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह आयोजन किया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, गुजरात।
अगला सवाल है, who raised the slogan Swaraj is my birth right and I shall have it. Swaraj मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, नारा किसने दिया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बाल गंगाधर तिलक। अगला सवाल है, who was the first governor general of Bengal, यानी कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है वेरेन हेस्टिंग, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थ्री में है। अगला सवाल है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती, यानी option number four, sorry option number two इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित घटनाओं का उनके घटनाक्रम का सही क्रम क्या है? यहाँ पे आपके कुछ घटना दिए गए हैं, इसको सही घटनाक्रम में आपको सजाना है। चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ क्विट इंडिया मूवमेंट की, यानी भारत छोड़ो आंदोलन, जैसा कि आपको पता होना चाहिए ये कब हुआ था, तो 18 अगस्त 1942 को हुआ था। उसके बाद अगर मैं शिमला सम्मेलन की बात करूँ तो ये जून 1945 में शिमला सम्मेलन हुआ था। पूना समझौता आपका 1932 में हुआ था और कैबिनेट मिशन 1946 यानी 1946, ठीक है। तो इस तरह से आप जब इसको सजाओगे तो ये 1932 आपका पहला नंबर पे आ जाएगा, यानी पूना समझौता पहला नंबर पे आ जाएगा 1932। तो ये कितने नंबर पर है? ये तीन नंबर पे है, तो पहला नंबर पर क्या आ जाएगा आपका? पहले नंबर पे तीन आ जाएगा। उसके बाद आपका आ जाएगा 1942 यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन, जो कि कितने नंबर पर है? एक नंबर पे है। तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर थ्री है, ये ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगला सवाल है, वर्ष 1917 में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण में कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सत्याग्रह, यानी ऑप्शन नंबर एक। अगला सवाल है, Bishnoi movement was started against which of the following, यानी बिश्नोई आंदोलन इनमें से किसके विरुद्ध शुरू किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पेड़ों की कटाई के लिए। अगला सवाल है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो बनारस विश्वविद्यालय की स्थापना, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मदन मोहन मालवीय, यानी ऑप्शन नंबर टू। अगला सवाल है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो आज़ाद फौज, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी सिंगापुर में। आपका अगला सवाल है, बारदोली सत्याग्रह का आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला सवाल है, लॉर्ड कॉर्नवालिस को डैश के लिए जाना जाता है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, permanent revenue settlement of Bengal, यानी बंगाल की अस्थायी राजस्व व्यवस्था के लिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को जाना जाता है। अगला सवाल है, गदर पार्टी की स्थापना, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, सोहन सिंह भाकना।
आपका अगला सवाल है which we which year was the East India Company established, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सोलह सौ। अगला सवाल है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए, यानी यहाँ पे आपको कुछ धर्म सुधार आंदोलन दिए गए हैं और यहाँ पर आपको दिए गए हैं आंदोलन संस्थापक, जैसे कि पहले नंबर पे है आपका आर्य समाज और यहाँ पे ए नंबर पे है राजा राम मोहन रॉय। उसी प्रकार दो नंबर में ब्रह्म समाज और यहाँ पे लिखा हुआ है दयानंद सरस्वती आंदोलन संस्थापक के नाम में, और धर्म सुधार में लिखा हुआ है आपका वेद समाज और यहाँ पे लिखा हुआ है आत्माराम पांडुरंग। तो इस तरह से आपको सबको मिलाना है। तो चलिए मैं आपको मिला के सारा कुछ आपको बता देता हूँ ताकि आपको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। सबसे पहले आपका आता है आर्य समाज। अगर मैं बात करता हूँ आर्य समाज की तो इसके संस्थापक कौन थे? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दयानंद। दूसरा आपका आता है ब्रह्म समाज, तो इसके संस्थापक कौन है? ये आपके राजा राम मोहन राय हैं। तीसरा है आपका वेद समाज, तो वेद समाज का कौन है आपके? ऑप्शन नंबर डी है। ऑप्शन नंबर डी में है आपका केशव चंद्र सेन तथा के सिद्धरलू नायडू। और प्रार्थना समाज की बात करूँ तो इसका क्या हो जाएगा? आप सबको पता है इसका सी हो जाएगा आत्माराम पांडुरंग। तो इस तरह से यह इसका आंसर हो जाएगा। अगर ऑप्शन की बात करूँ तो आपका option number option number two इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर दिया गया है। अगला सवाल है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Lord William Bentinck. अगला सवाल है, सरदार वल्लभ भाई पटेल डैश के अग्र, डैश के अग्रणी नेता थे। आपका सवाल है, सरदार वल्लभ भाई पटेल डैश के अग्रणी थे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा बारडोली सत्याग्रह, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। अगला सवाल है, वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर के चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सुंदरलाल बहुगुणा, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। अगला सवाल है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में सती प्रथा का अंत किया था? तो इसका सही आंसर क्या है? लॉर्ड विलियम बेंटिक, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। अगला सवाल है, अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को मद्रास में क्या उगाने के लिए मजबूर करते थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, चावल। अगला सवाल है, अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को पंजाब में क्या उगाने के लिए मजबूर करते थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर, गेहूँ। अगला सवाल है, अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को बंगाल में क्या उगाने के लिए मजबूर करते रहे हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जूट। अगला सवाल है, 1930 में किसकी गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए थे? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, अब्दुल गफ्फार खान। अगला सवाल है, नमक सत्याग्रह में महात्मा गांधी की टोली कितने दिनों तक पैदल चली थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा ट्वेंटी फोर।
अगला सवाल है, अपने शासन के दौरान अंग्रेज किसानों को आसाम में क्या उगाने के लिए मजबूर करते रहे? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, चाय। अगला सवाल है, उस ब्रिटिश जनरल का नाम बताएं जो जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार था। तो आप सबको पता है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, डायर। अगला सवाल है, 1916 में महात्मा गांधी ने दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों को संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए कहाँ का दौरा किया था? इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, चंपारण। अगला सवाल है, महात्मा गांधी जनवरी 1915 में कहाँ से भारत लौटे? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर एक है, साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका से। अगला सवाल है, 1918 में महात्मा गांधी सूती कपड़ा कारखाने के मजदूरों के बीच सत्याग्रह आंदोलन चलाने कहाँ पर कहाँ जा पहुँचे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अहमदाबाद यानी ऑप्शन नंबर फोर। अगला सवाल है, उन्नीस सौ उन्नीस में महात्मा गांधी ने प्रस्तावित टैक्स के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह आंदोलन चलाने का फैसला किया। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर टू है, रॉलेट एक्ट। अगला सवाल है, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के सत्तर वर्ष बाद भी जापान और किस देश के बीच शांति संधि अभी तक स्थापित नहीं हुई है? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर टू है, रूस, यानी द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के सत्तर वर्ष बाद भी जापान और रूस के बीच शांति संधि अभी तक स्थापित नहीं हुई है। अगला सवाल है, लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को किस युद्ध में हराया था? तो आप सबको पता है, बैटल ऑफ प्लासी में लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को हराया था। अगला सवाल है, मुर्शिद कुली खान, अली वर्दी खान और सिराजुद्दौला कहाँ के नवाब थे? तो इसका सही आंसर क्या है? आप सबको पता है, इसका सही आंसर बंगाल होगा। अगला सवाल है, प्लासी की जंग के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया और किसको नवाब बनाया गया? और किसको नवाब बनाया गया? तो आपको पता है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मीर जाफर। ऑप्शन नंबर एक में है मीर जाफर, इसका सही आंसर मीर जाफर हो जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, हमारे ये टॉप चालीस क्वेश्चन है जो कि मॉडर्न इंडिया के क्वेश्चन है। ये काफ़ी शानदार क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम में आपको बहुत मदद करेगा। इन सारे सवाल को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा ताकि आपको एग्जाम में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमारे वीडियोज़ को देखते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you so much for watching.